नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Reading Lovers पर। दोस्तों आज की जो वीडियो इसमें हम करने वाले हैं आपका जो सीईटी का जो एग्ज़ाम है उसके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण हैंगे। और आपका चाहे इसमें सीईटी का एग्ज़ाम है या कोई अन्य भी एग्ज़ाम है, आपके सभी एग्ज़ामों में जो है क्वेश्चन काम आएंगे, क्योंकि क्वेश्चन वही होते हैं और एग्ज़ाम में क्वेश्चन भी वही पूछे जाते हैं। सेम ही क्वेश्चन होते हैं, चाहे आपका एचएससी का है या कोई अन्य एग्ज़ाम है, क्वेश्चन सेम ही होते हैं। कुछ जो क्वेश्चन है दो चार क्वेश्चन ही जो अलग होते हैं, बाकी और सभी के सभी जो आपके सभी एग्जामों में वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और अगर आपने हमारी इससे पहले वाली जो वीडियो नहीं देखी है तो इसे आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर हमारे चैनल की जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाकर आप अब तक के जितने भी वीडियो हैं सभी को आप देख सकते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में घंटे वाले कोने से दबाकर ऑल पर क्लिक जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको हमारे आने वाली जो वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और दोस्तों वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। तो पहले जब हमारा यहाँ पर हिंदी वाला पार्ट है, उसके बाद हम आपके अन्य जो सब्जेक्ट है उनसे क्वेश्चनों को करेंगे। तो पहला जो हमारे यहाँ पर क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी पश्चिमी हिंदी की एक बोली नहीं है? बुंदेली, ब्रज, कन्नौजी या बघेली। तो यहाँ पर पश्चिमी हिंदी की नहीं है और वे इनमें से कौन सी है? तो ये वाली है ऑप्शन डी। तो ये बघेली जो यहाँ पर आई है ये पश्चिमी हिंदी की नहीं है। अब या फिर फिर ये जो है इनमें से किसकी है? तो ये बघेली जो है आपकी ये पूर्वी हिंदी की है। तो ये है आपकी पूर्वी हिंदी, तो पूर्वी हिंदी की है ये। तो यहाँ पर आ, सभी की जहाँ हम देख लेते हैं, जैसे आ, राजस्थानी है, राजस्थानी की जो बोलियाँ हैं इसमें आपकी मारवाड़ी आ जाती है, जो पश्चिमी राजस्थानी जयपुर या डुडाही में हो बोली जाती है। पूर्वी राजस्थानी, मेवाती, मालवी, तो ये राजस्थान की हैं। पश्चिमी हिंदी की बात करें तो इसमें कोरवी या फिर खड़ी बोली, बांगरू या हरियाणवी और एक ब्रज भाषा इसमें आती है, बुंदेली ये और कन्नौजी। इसके अलावा जो आपकी पूर्वी हिंदी है इसमें अवधी हो गई, बघेली, छत्तीसगढ़ी ये आती हैं। और जो बिहारी है इसमें भोजपुरी, मगही, मैथिली ये वाली बोली आ जाती हैं। और जो पहाड़ी है इसमें कुमायूनी और गढ़वाली ये वाली बोलियाँ आ जाती हैं।
तो इस प्रकार से जो है आपकी ये बघेली जो है ये पूर्वी हिंदी में आती है, पश्चिमी में नहीं आती है। उसके बाद क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है? तीन सौ तैंतालीस से इक्यावन, चौंतीस से पंद्रह, तैंतालीस से एक सौ पैंतीस या तीन सौ चौंतीस से एक सौ तिरपन तक। तो भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है? तो ये जो उल्लेख हुआ है ये रहेगा ऑप्शन ए वाला, तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक। उसके बाद नेक्स्ट हमारा यहाँ क्वेश्चन है यहाँ पर, दक्षिणी भारत हिंदी प्रचार सभा का जो मुख्यालय ये कहाँ पर है? हैदराबाद, बेंगलोर, चेन्नई या मैसूर में। तो ये जो मुख्यालय ये चेन्नई में है, तो ऑप्शन रहेगा सी। उसके बाद क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी सघोष महाप्राण ध्वनि है? एक होता है अल्पप्राण, एक होता है महाप्राण। पहचान आप कैसे करोगे? अल्पप्राण जिनके बोलने में कम समय लगे, पहला, तीसरा, पांचवा अक्षर, महाप्राण दूसरा, चौथा जिसके बोलने में ज़्यादा समय लगे। तो इस प्रकार से आप ये अल्पप्राण जो महाप्राण ये वाली जो ध्वनियाँ हैं इनको आप याद रख सकते हैं। तो यहाँ पर आई है आपकी महाप्राण ध्वनि। तो महाप्राण वाली फिर ध्वनि जो इनमें कौन सी है? तो इसमें अगर हम देखें तो ऑप्शन फिर हमारा बी जो है यहाँ पर रहेगा। तो ये ग जो है ये आपकी महासघोष महाप्राण ध्वनि है। तो अब जो आपने ये भी इसमें याद रखना है, जैसे ये सघोष यहाँ पर दिया गया है, ये महाप्राण, ये अलग-अलग भी एग्जाम में आ जाता है। जैसे महाप्राण है तो महाप्राण, तो यहाँ से इसको हम देख लेते हैं। जैसे आपका अल्प प्राण है, अल्प प्राण में पहला, तीसरा और पांचवा अक्षर आएगा, और जो महाप्राण है उसमें फिर दूसरा और चौथा आएगा। अब इसके साथ ही ये सघोष भी यहाँ पर इसमें दे दिया गया है। तो सघोष जो है इसमें अगर सघोष महाप्राण दिया गया हो तो इसमें फिर आपका तीसरा, चौथा और पांचवा, तीसरा, चौथा और पांचवा अक्षर इसमें आएगा। अगर ये सघोष महाप्राण दिया गया हो तो तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण इसमें आएगा। अल्प प्राण हो पहला, तीसरा, पांचवा, महाप्राण हो दूसरा, चौथा। और इस तरह ऐसे ही यहाँ पर अघोष भी दिया गया होता है। तो अघोष जो होता है उसमें फिर पहला और दूसरा जो वर्ण है वो आता है। अघोष में पहला, दूसरा, और जो सघोष है उसमें तीसरा, चौथा, पांचवा, अल्प प्राण में पहला, तीसरा, पांचवा और महाप्राण में दूसरा, चौथा। तो इस प्रकार से आप इनको याद रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं, इनमें से कौन सा पश्च स्वर है? तो यहाँ पर इसमें पश्च स्वर जो है पूछा गया है। तो यहाँ पर जो हमारा इसमें जो सही आंसर है ऑप्शन रहेगा ए वाला।
सॉरी ए वाला जो है ये सही रहेगा। आ तो ये जो हमारा यहाँ पर इसमें जो पश्च जो स्वर माना गया है। अब ये जो यहाँ पर पश्च स्वर जो आया है, जीभ के आधार पर जो ये स्वर है ये भी तीन प्रकार के माने गए हैं, अगर, मध्य और पश्च स्वर। अगर स्वर होता है जिन स्वर के उच्चारण में जीभ का आगे का भाग काम करता है, जैसे ये होगी आपकी ई, बड़ी ई, ए और आई, ये होगी आपके अगर स्वर। उसके बाद होता है मध्य स्वर। जिन स्वर के उच्चारण में जीभ का मध्य का भाग काम करता है तो उन्हें मध्य स्वर कहा जाता है, जिसमें होता है आपका अ, ये आपका मध्य स्वर हो गया। और एक होता है ये वाला पश्च स्वर, जिन स्वर के उच्चारण में जीभ का पश्च भाग मतलब पीछे का भाग काम करता है, जैसे ये आ हो गया और छोटा उ हो गया, बड़ा उ हो गया, ओ, औ और आ। तो इस प्रकार से ये आपके पश्च स्वर है, अ, ह्रस्व उ, दीर्घ उ, ओ, औ, अ। तो इस प्रकार से ये होते हैं। नेक्स्ट आ जाता है हिंदी में हि, आ, हिंदी साहित्य का इतिहास सबसे पहले किसने लिखा था? ग्रियर्सन, शिव सिंह सेंगर, गार्सिया या रामचंद्र शुक्ल। तो यहाँ पर इतिहास है जो सबसे पहले लिखा था, तो ये रहेगा ऑप्शन बी वाला, शिव सिंह सेंगर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हिंदी साहित्य की भूमिका जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? रामचंद्र शुक्ल, रामकुमार वर्मा, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र या हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इस पुस्तक के लेखक आपने बताना है हिंदी साहित्य की भूमिका, और इसके जो रचयिता है ये ऑप्शन डी वाले हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इनमें से एक अष्टछाप जो है इसके कवि मीराबाई, रसखान, सूरदास या विद्यापति। तो अष्टछाप के रचयिता इनमें से कौन है? और ये हैं ऑप्शन सी वाले सूरदास। अगला क्वेश्चन है आनंद कादम्बनी जो ये पत्रिका है इसके संपादक कौन है? चौधरी बद्री नारायण मेघन, भारतेंदु हरिश्चंद्र, शिव प्रसाद सितारे हिंद या महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो इस पत्रिका के संपादक जो है ये ऑप्शन ए वाले हैं, चौधरी बद्री नारायण प्रेमघन।
उसके बाद जो हमारा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सप्तक परंपरा के कवि नहीं है? हरि नारायण व्यास, श्रीकांत वर्मा, नेमी चंद्र जैन या नरेश मेहता। तो ये सप्तक परंपरा से एक संबंधित नहीं है और ये है ऑप्शन बी वाले, श्रीकांत वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, भाग्यवती जो है इसके लेखक बताना है, इनमें से कौन है? लाला श्रीनिवास दास, देवकी नंदन खत्री, सरदार राम फिलौरी या लज्जा राम मेहता। तो भाग्यवती के लेखक इनमें से कौन है? तो इसके जो लेखक है ये ऑप्शन सी वाले हैं, सरदाराम फिलौरी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा अंधायुग, ये रचना है नरेश मेहता, मोहन राकेश, दुष्यंत कुमार या धर्मवीर भारती की। और ये जो रचना है ये धर्मवीर भारती की है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं यहाँ पर कुटज, इसके भी लेखक बताना है, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, कुबेरनाथ राय या विद्यानाथ विद्यानिवास मिश्र। तो कुटज के जो लेखक इनमें से कौन है? और ये है ऑप्शन ए वाले हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगला क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना अमरकांत की है? अमृतसर आ गया, जिंदगी और जोंक, टूटना या परिंदे। तो ये अमरकांत की एक रचना है और ये कौन सी है? तो ये रहेगी ऑप्शन बी वाली, जिंदगी और जोंक। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा पहल के संपादक इनमें से कौन है? राजेंद्र यादव, रविंद्र कालिया, ज्ञानरंजन या विश्वनाथ तिवारी। तो पहल के संपादक इनमें से कौन है? और यहाँ पर हमारा सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी वाला, ज्ञान रंजन। अगला क्वेश्चन आ जाता है, ध्वन्यालोक ये कृति है अभिनव गुप्त की, राजशेखर की, मम्मट की या आनंद वर्धन की। तो ध्वन्यालोक के रचयिता इनमें से कौन है? और ये संस्कृत यहाँ पर कवि आए हैं, तो इसमें जो रहेगा ये ऑप्शन डी वाले है, आचार्य जो आनंदवर्धन है इनकी है ध्वन्यालोक। ध्वनि संप्रदाय जो है उसके लिए इन्हें जाना जाता है। अगला क्वेश्चन आ जाता है, उज्ज्वल नीलमणि इस ग्रंथ के लेखक कौन है? रूप गोस्वामी, अभिनव गुप्त, राजशेखर या आचार्य मम्मट। तो उज्ज्वल नीलमणि ग्रंथ के लेखक और इसके जो रचयिता हैं यहाँ पर ये ऑप्शन ए वाले हैं, रूप गोस्वामी।
अगला क्वेश्चन आ जाते हैं यहाँ पर, अभिव्यक्तिवाद के इनमें से प्रवर्तक हैं शंकुक, अभिनवगुप्त, अभिनवगुप्त, भट्टलोल्लट या आनंदवर्धन। तो ये भी जो है यहाँ पर संस्कृत के जो आचार्य हैं, कवि हैं। तो अभिव्यक्तिवाद के प्रवर्तक इसमें से कौन है? और ये है ऑप्शन बी वाले। यहाँ से आप आसानी से इसे याद कर सकते हैं, शुरू में अभि, यहाँ पर भी अभि है। इस तरीके से आप इसे याद कर सकते हैं, अभिव्यक्तिवाद, अभिनव गुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा अभिव्यंजनवाद से, इसके प्रवर्तक कौन है? I A Richards, T S Eliot, Croce या लाइजोन्स। तो इसके भी प्रवर्तक यहाँ पर कौन है? और ये ऑप्शन सी वाले हैं, क्रोचे। इतलावी दार्शनिक है बेंदोते क्रोचे, पूरा नाम है बेंदोते क्रोचे, 1866 से उन्नीस सौ बावन। अभी व्यंजनवाद के प्रवर्तक इन्हें माना गया है। उसके बाद क्वेश्चन है हमारा, काव्य में उदात्त तत्वों को सबसे अधिक महत्व दिया है प्लेटो, अरस्तु, इलियट या लाइजोन्स ने। तो काव्य में उदात्त तत्वों को सबसे अधिक महत्व दिया है और ये जो यहाँ पर दिया गया है ऑप्शन डी लाइजोन्स के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, हिंदी भाषा का विकास का सही क्रम कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में ये आ चुका है। तो सही क्रम इनमें कौन सा है? पाली प्राकृत अपभ्रंश हिंदी, प्राकृत अपभ्रंश हिंदी पाली। तो इस प्रकार से क्रम जो आपने बताना है और ये है ऑप्शन ये वाला, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश और हिंदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भा हिंदी प्रसार के संदर्भ में निम्नलिखित प्रमुख संस्थाओं का कालक्रम के अनुसार सही अनुक्रम इनमें कौन सा है? तो कालक्रम के अनुसार सही अनुक्रम, तो सही अनुक्रम आप इसमें देख सकते हैं कौन से वाला है। और इसमें जो सही जो क्रम माना गया है ये है ऑप्शन बी वाला। तो ऑप्शन बी जो है इसमें सही माना गया है। नागरिक प्रचारिणी सभा काशी, हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयागराज, दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा चेन्नई और राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हिंदी साहित्य के इतिहास लेखकों का काल क्रम के अनुसार सही क्रम। तो यहाँ पर भी ये हिंदी साहित्य के लेखक हैं, इनका समय के अनुसार क्रम आपने बताना है। रामकुमार वर्मा, रामचंद्र शुक्ल, मिश्र बंधु, रामस्वरूप या चतुर्वेदी। तो इनका भी सही क्रम कौन सा है? और इनमें जो सही क्रम ये ऑप्शन डी वाला है, मिश्र बंधु, रामचंद्र शुक्ल, रामकुमार वर्मा, रामस्वरूप, चतुर्वेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है निम्नलिखित में पत्रिकाओं के प्रकाशन का सही क्रम कौन सा है? तो यहाँ पर भी ये पत्रिकाएं हैं, इनका सही क्रम आपने बताना है। धर्मयुग, हंस, सरस्वती, कविवचन, सुधा। तो इसका भी सही जो क्रम कौन सा है? और यहाँ पर है ऑप्शन सी वाला, कविवचन, सुधा, सरस्वती, हंस और धर्मयुग। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा निम्नलिखित रचनाओं का कालक्रम के अनुसार सही अनुक्रम। तो यहाँ पर भी आपने सही क्रम इनका बताना है। अंधेर नगरी, चौपट राजा की कहानी अभी आपने पढ़ी होगी, अंधेर नगरी, अंधा युग, संसद से सड़क तक या मगध। तो इनका सही क्रम कौन सा है? और इनका जो यहाँ पर सही क्रम ये ऑप्शन ए वाला है, अंधेर नगरी, अंधा युग, संसद से सड़क तक और मगध। अब यहाँ पर और भी जाए इसमें एक और क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो जाता है कि कौन सी किन के द्वारा लिखी गई है। अंधेर नगरी क्या एक नाटक है, आपने पढ़ा भी होगा, अंधेर नगरी चौपट राजा, भारतेंदु हरिश्चंद्र की है ये। और अंधा युग ये भी नाटक है धर्मवीर भारती की। और संसद से सड़क तक ये काव्य है आचार्य धूमिल की। और मगध ये भी काव्य है श्रीकांत वर्मा का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा निम्नलिखित उपन्यासों का रचनाकाल की दृष्टि से सही अनुक्रम इनमें कौन सा है? तो यहाँ पर रचनाकाल की दृष्टि से आपने बताना है। त्यागपत्र, सेवा सदन, मैला आंचल, आधा गांव। तो इनके अनुसार जो यहाँ पर सही है ये ऑप्शन है डी वाला, सेवा सदन, त्यागपत्र, मैला आंचल और आधा गांव। तो यहाँ पर भी जा इनके क्वेश्चन के साथ जाइए भी महत्वपूर्ण हो जाता है कि कौन सा यहाँ पर काव्य जो है नाटक वगैरह ये किसके द्वारा लिखा गया है। तो सेवा सदन को आप देखते ही पहचान गए होंगे, तो मुंशी प्रेमचंद जो है उनकी है ये। और त्यागपत्र ये जैनेन्द्र कुमार का है, मैला आंचल ये रेणु का है और आधा गांव ये राही मासूम रजा इनका है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन आ जाता है रचनाकाल की दृष्टि से, यहाँ पर भी आपने इनका सही क्रम ही बताना है। लहरों के राजहंस, सिंदूर की होली, आठवां सड़क, ध्रुव स्वामिनी, तो इनका सही क्रम इनमें कौन सा है?
तो इनका सही का अनुक्रम अगर हम यहाँ पर देखें तो जो ऑप्शन सी वाला यहाँ पर से आंसर हमारा रहेगा। ध्रुव स्वामिनी, सिंदूर की होली, लट लहरों के राजहंस और आठवां सरग। तो इस प्रकार से इनका सही क्रम है। नेक्स्ट है यहाँ पर रसोत्तर के व्याख्याकारों का सही अनुक्रम इनमें कौन सा है? रस संप्रदाय के लिए जाने जाते हैं मतलब भट्टलोल्लट, शंकुक, भट्टनायक, अभिनवगुप्त, ये सारे संस्कृत के कवि हैं, संस्कृत वाले जो है रचि रचित है संस्कृत कवि। तो रस के अनुसार सही अनुक्रम और इसमें जो है ये ऑप्शन रहेगा हमारा ए, भट्टलोल्लट, शंकुक, भट्टनायक और अभिनव गुप्त। तो भरतमुनि यहाँ से देख लेते हैं। तो भट्टलोल्लट जो है इनको उत्पत्तिवाद के लिए जाना जाता है। शंकुक इनको अनुमितिवाद के लिए जाना जाता है। भट्टनायक इनको मुक्तिवाद के लिए और अभिनव गुप्त इनको अभिव्यक्तिवाद के लिए जाना जाता है। और रस संप्रदाय के प्रवर्तक इनको माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा, निम्नलिखित पाश्चात्य काव्य शास्त्रीय चिंतकों का कालक्रम के अनुसार सही अनुक्रम कौन सा है? तो ये क्या है, पाश्चात्य काव्य शास्त्री हैं, इनका भी आपने सही क्रम ही बताना है। तो इनका जो यहाँ पर सही क्रम जो यहाँ पर माना गया है ऑप्शन रहेगा हमारा बी, अरस्तु, Coleridge, John Chrysostom, I A Richards. Next है निम्नलिखित काव्य शास्त्रीय ग्रंथों का भी सही क्रम कौन सा है? काव्य अनुशासन, साहित्य दर्पण, रसमंजरी, रसगंगाधर, ये भी सारे जो आपके संस्कृत के ही जो एक काव्य हैं। तो ये काव्य शास्त्रीय ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? तो सही क्रम है यहाँ पर इसमें ऑप्शन बी वाला। तो जो साहित्य दर्पण आचार्य विश्वनाथ का है, काव्य अनुशासन ये वाग्भट का है, रस मंजरी ये भानुदत्त की है और रस गंगाधर पंडित राज जगन्नाथ का है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित वर्णों को उनके ध्वनि गुणों के साथ सुमेलित कीजिए। तो सुमेलित जो यहाँ पर इसमें करना है।
और सुमेलित करने में जो हमारा यहाँ पर सही आंसर जो इसमें बनेगा ये बनेगा ऑप्शन ए वाला, ऑप्शन ए। तो चार दो तीन एक, तो इसको देख लेते हैं यहाँ पर चार दो तीन और एक। तो का जो है, का का जो उच्चारण स्थान है, का का उच्चारण स्थान यहाँ पर ये रहेगा ऑप्शन ये वाला है, ये वाला है अघोष अल्पप्राण। और खा का जो है ये ऑप्शन टू वाला है अघोष महाप्राण, और गा का फिर तीसरे वाला है सघोष अल्पप्राण, और घा का ये एक वाला है। तो इस प्रकार से जो इनका यहाँ पर सही क्रम है। ये सिर्फ एक वैसे यहाँ पर जो इसमें उलझाने के लिए दिया गया है। नेक्स्ट आ जाता है हिंदी के भाषाविदों को उनके ग्रंथों के साथ सुमेलित कीजिए। तो इसमें सुमेलित करना है। सुमेलित करने में देख लेते हैं यहाँ पर सही आंसर। तो सुमेलित करने में जो हमारा सही आंसर बनेगा ऑप्शन बी वाला, दो चार एक और तीन। तो इनको देख लेते हैं अब। तो कामता प्रसाद गुरु इन ये हिंदी व्याकरण के लिए जाने जाते हैं। और किशोरी दास वाजपेयी, इनका संबंध जो है यहाँ पर ऑप्शन फोर से है, भाषा और समाज से। उदय नारायण तिवारी, इनका संबंध हिंदी भाषा का उद्भव और विकास से है। और रामविलास शर्मा, इनका संबंध जो है ये ऑप्शन तीन भाषा और समाज से है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा, निम्नलिखित काव्य ग्रंथों को उनके कवियों के साथ सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पर सुमेलित करने के साथ ही आपके चार पांच क्वेश्चन जो है बन जाते हैं। तो आपने सिर्फ सुमेलित ही नहीं करना है, उनके साथ जो उनके द्वारा काव्य रचनाएं लिखी गई हैं वो भी जो आपने याद रखनी है। तो ग्रंथों को उनके कवियों के साथ यहाँ पर मिलान करना है और मिलान करने में जो यहाँ पर सी आंसर बनेगा ये बनेगा ऑप्शन सी वाला। तो ये बनेगा यहाँ पर, इसको मिला के देख लेते हैं, दो चार तीन और एक। तो आत्मजयी और इसका रहेगा ऑप्शन टू वाला कुंवर नारायण। धरती यह ऑप्शन फोर वाले त्रिलोचन। आंगन के पार द्वार ये ऑप्शन तीन वाले हैं अज्ञेय, और धूप के धान ये ऑप्शन एक वाले हैं, ऑप्शन एक गिरिजा कुमार माथुर।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर भी उनको लेखकों के साथ मिलान करना है, उनके ग्रंथ और लेखक। तो यहाँ पर देख लेते हैं इसमें कौन सा जो हमारा सही आंसर बनेगा और इसमें जो सही आंसर बनेगा ये ऑप्शन है डी वाला, तो ये सही आंसर है चार एक दो तीन। शुद्ध कविता की खोज, इसके जो रचयिता यहाँ पर ये दिनकर हैं और आत्मनेपद के जो रचयिता ये ऑप्शन एक वाले हैं अज्ञेय। एक साहित्यिक की डायरी के जो रचयिता है यहाँ पर ये ऑप्शन टू वाले हैं मुक्तिबोध। और हिंदी साहित्य की भूमिका जो बच गया तीन, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इस प्रकार से जो है फिर यहाँ पर आपका मिलानी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे यहाँ पर काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ आपने मिलान करना है। तो कुछ पंक्तियाँ जो है यहाँ पर कवियों के द्वारा कही गई हैं, तो इसमें मिलान करके जो इनका देख लेते हैं। तो ऑप्शन जो हमारा रहेगा ऑप्शन बी वाला, एक तीन दो और चार। तो ये उपमान मैले हो गए हैं, ये ऑप्शन ए रहेगा ए वाला। हज्ञ हम राज्य लिए मरते हैं, ये मैथिली शरण गुप्त की है। बतरस लालच लाल की, इसका जो संबंध है ऑप्शन टू में रहेगा बिहारी की। और भक्ति है ज्ञान ही नहीं कछु वेद, ये जो है यहाँ पर ऑप्शन फोर तुलसीदास। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर भी दिए गए गद्य पंक्तियों को उनके लेखकों के साथ ही आपने मिलान करना है। तो यहाँ पर भी आपने मिलान करना है। मिलान करने में देख लेते हैं हमारा सही आंसर कौन सा बनेगा। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर बनेगा ऑप्शन सी वाला, चार दो तीन और एक। तो इनको मिलान करके देख लेते हैं, चार दो तीन और एक, चार दो तीन और एक। तो बैर क्रोध का आचार्य मुरब्बा है, इसका जो संबंध है ये रहेगा रामचंद्र शुक्ल से। अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन, इसका संबंध ये प्रसाद से है। निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, ये भारतेंदु हरिश्चंद्र। मर्द साठे पर साठे होते हैं, ये एक वाले हैं मुंशी प्रेमचंद। उसके बाद हमारा क्वेश्चन है यहाँ पर भी आपने निम्नलिखित पत्रिकाओं को उनके संपादकों के साथ मिलान करना है। तो मिलान करने में हमारा सही आंसर देख लेते हैं। सही आंसर जो है यहाँ पर रहेगा ऑप्शन ए वाला, तो ए वाला सही आंसर रहेगा तीन चार पाँच पाँच और दो। हिंदी प्रतीप, इसका संबंध जो है ये बालकृष्ण भट्ट से है। और ब्राह्मण का जो संबंध है ये प्रताप नारायण मिश्र से है। सरस्वती का जो संबंध है ये महावीर प्रसाद द्विवेदी और वसुधा का जो संबंध है ये ऑप्शन टू कमला प्रसाद से है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित ग्रंथों को उनके काव्य रूपों के साथ मिलान करना है। तो यहाँ पर भी आपने मिलान करना है। मिलान करने में जो हमारा सी आंसर रहेगा ऑप्शन सी, तीन एक दो और चार। तो पंचवटी क्या है कि ये खंडकाव्य है। प्रिय प्रवास ये एक महाकाव्य है। एक कंठ विषपाई ये एक काव्य नाटक है और शिवा बावनी ये एक मुक्तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, रससूत्र के व्याख्याकारों को उनके सिद्धांतों के साथ आपने मिलान करना है। तो मिलान करने में जहाँ हम देख लेते हैं और मिलान करने में हमारा सी आंसर है ऑप्शन बी वाला, चार तीन दो और एक या एक दो तीन चार। तो भट्ट लोल्लट इसका जो संबंध है ये ऑप्शन फोर से रहेगा। और शंकुक इनका संबंध अनुमितिवाद, भट्टनायक भुक्तिवाद और अभिनव गुप्त, फिर ये जो एक बच गए अभिव्यक्तिवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाश्चात्य साहित्य चिंतकों को उनके सिद्धांतों के साथ आपने मिलान करना है। तो यहाँ पर भी आपने मिलान ही करना है। मिलान करने में सही आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन डी वाला, दो तीन चार और एक। तो इनको मिलान करके देख लेते हैं, दो तीन चार और एक। तो जयपाल शास्त्र इनका जो संबंध है ऑप्शन टू से रहेगा, अस्तित्ववाद। जोक दरिद्रा का जो संबंध है ऑप्शन तीन से रहेगा, विखंडनवाद। टी एस इलियट का जो संबंध है ऑप्शन फोर से रहेगा, निर्व्यक्ति निर्व्यक्तिकता। और क्रोचे का जो संबंध है ये ऑप्शन एक में रहेगा, अभिव्यंजनवाद। तो इस प्रकार से जो ये थे हमारे यहाँ पर हिंदी से महत्वपूर्ण क्वेश्चन। और अब जो हम यहाँ पर आपके जो अन्य जो सब्जेक्ट हैं उनसे महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को करेंगे। तो यहाँ पर जो हमारा पहला जो क्वेश्चन है, भौगोलिक रूप से हरियाणा राज्य ने भारत के कुल क्षेत्र का कितने प्रतिशत भूभाग ग्रहण किया है? 1.4, 1.2.3, 4 या 3.2 प्रतिशत। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर है ऑप्शन जो रहेगा ये ऑप्शन ए वाला है, 1.4 प्रतिशत।
और हरियाणा का कुल क्षेत्रफल आपको पता ही है चौवालीस दो सौ बारह है, चौवालीस दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर। और जो भारत के कुल क्षेत्रफल का तीन सौ ये है बयासी, यहाँ से देख लेते हैं, बयासी चौरासी हजार वर्ग किलोमीटर का मात्र 1.4 प्रतिशत है। और क्षेत्रफल के अनुसार भारत का इक्कीसवां बड़ा राज्य है और भू आबाद राज्य है। नेक्स्ट है यहाँ पर भारत का प्रथम राष्ट्रीय जो उद्यान यहाँ पर कौन सा है? जिम कार्बेट, दुधवा, रणथंभौर या कान्हा। तो भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान और इसका जो संबंध है ऑप्शन रहेगा ए में, जिम कार्बेट। और ये जो जिम कार्बेट जो नेशनल पार्क है भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है और 1936 में इसे बनवाया गया था। कब? 1936 में। तब जो इसका नाम था हेली नेशनल पार्क। क्या नाम था? Hailey national park. और उत्तराखंड के नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। उसके बाद जो हमारा यहाँ पर नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, प्राचीन काल से हरियाणा को कहते थे। तो प्राचीन काल से हरियाणा को कहते थे ब्रह्मवर्त, गुजरात, कुरुक्षेत्र, दिल्ली। तो आसान क्वेश्चन है ऑप्शन ए वाला, ब्रह्मवर्त। और इसके अलावा बहुधान्यक, मयूरभूमि, ब्रह्मर्षि देश, कुरु, तो ये भी जो है इसको कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा हाईकोर्ट न्याय घड़ी स्थापित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट बना है? गुजरात, दिल्ली, कलकत्ता या इलाहाबाद हाईकोर्ट। और ये जो बना है ये ऑप्शन ए वाला है, न्याय की घड़ी स्थापित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट गुजरात हाईकोर्ट। यह अदालत परिसर के भीतर एक बाहरी डिस्प्ले स्थापित की गई है जो मामलों के निपटान व लंबित मामलों को प्रदर्शित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर सेकेंडरी मेमोरी है। सिस्टम प्रोग्राम और डाटा फाइल संग्रह करती है, मेन मेमोरी का बाकी काम करती है, कैलकुलेटर का काम करती है या कुछ काम नहीं करती है। तो सेकेंडरी मेमोरी जो यहाँ पर कहा गया है इसमें रहेगा ऑप्शन ए वाला, सिस्टम प्रोग्राम और डाटा फाइल संग्रह ये करती है।
इसमें जो है सूचनाएं को संग्रहित रखती है जिससे लंबे समय तक उन्हें सुरक्षित रखना हो। नेक्स्ट है, हरियाणा प्रदेश का कौन सा माह वर्ष का सबसे ठंडा माह होता है जब तापमान हिमांक तक पहुंच जाता है? जनवरी, दिसंबर, नवंबर या मार्च। तो ये जो महीना है आपको पता ही होगा, अब जनवरी में कितनी ठंड हो रही है, जीरो से भी नीचे ज़्यादा तापमान चला जाता है, तो जनवरी का महीना जो है सबसे ठंडा माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा यहाँ पर, बाइट जीरो और किसके बीच किसी भी संख्या को निरूपित कर सकता है? तो ये कौन सी है और ये मानी गई है यहाँ पर ऑप्शन बी वाली 255। बाइट जो है लगभग एक करैक्टर होता है और 8 बिट के समूह को 8 बिट के जो समूह है उसको बाइट कहा जाता है। 8 बिट के समूह को बाइट कहा जाता है और 0 से ये 255 के बीच की किसी भी संख्या को निरूपित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर, बीसीजी के टीके किस रोग में लाभदायक होते हैं? तपेदिक, रेबीज, दाद या पोलियो में। तो इसका जो रहेगा ये ऑप्शन ए वाला है, तपेदिक और जो क्षय रोग होते हैं उसमें बीसीजी का जो टीका है ये लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 1845 ईस्वी में लाडवा विद्रोह के नेता इनमें से कौन थे? जोध सिंह, अजीत सिंह, जोबित खान या प्रताप सिंह। 1845 ईस्वी में लाडवा विद्रोह के नेता और ये थे ऑप्शन बी वाले अजीत सिंह। और लाडवा कुरुक्षेत्र जिले में स्थित एक प्राचीन नगर पालिका भी है यहाँ पर, जहाँ इसे की दूसरी सबसे बड़ी अनाज मंडी भी है। और यहीं पर जो है कि इंदिरा गांधी नेशनल कॉलेज भी है जिसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1975 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, आइसोनेप शब्द वाली रेखाओं का एक घोतक है, मेघाच्छादन, लवणता, वर्ण या दाब। तो आइसोनेप शब्द और ये है ऑप्शन ए वाला मेघ आच्छादन। तो यहाँ पर तो जाइए आइसोनेफ है, आइसोनेफ तो क्या होगी, समान मेघ आच्छादन वाली रेखाएं हैं। और एक होता है आइसोहाइट, आइसो हाइट, आइसो हाइट ये होता है वर्षा को, वर्षा की समान मात्रा वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा। तो ये वर्षा के समान मात्रा वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा है आइसोहाइट, और ये मेघ आच्छादन को मिलाने वाली जो रेखा है ये आइसोनेफ है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर आ, मिले मिलान जो ये करना है, सुमेलित जो आपने करना है इनको। तो इसमें देख लेते हैं कौन सा सही आंसर रहेगा। तो सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन ए वाला माना गया है, दो एक तीन और चार। तो मिलान करके देख लेते हैं, दो एक तीन और चार। तो मेडे सिटी के रूप में जो जाने जाते हैं ये गुड़गांव जो है, साइबर सिटी, मेडे सिटी ये गुड़गांव को कहा गया है। और पेपर सिटी ये यमुनानगर पेपर मिल है यहाँ पर। और शुगर सिटी तो ये है ऑप्शन तीन वाली पलवल। और अप्रेंटिस सिटी ये ऑप्शन फोर अम्बाला, या वैज्ञानिक उपकरण के लिए भी अम्बाला जैसे जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, कंप्यूटर सिस्टम में एक्सेस पाने के लिए प्रयुक्त कोडेड एंट्रीज को कहते हैं। कंप्यूटर सिस्टम में एक्सेस पाने के लिए प्रयुक्त coded entries, entry code, password, security command या कोड वर्ड। तो इसे जो कहा जाता है पासवर्ड कहा जाता है। जैसे आप अपने मोबाइल जो होता है उसमें पासवर्ड लगा के रखते हैं ताकि कोई अननोन पर्सन उसे ना देख पाए, तो ये गोपनीय कोड इसे कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, एक ये शब्द यहाँ पर दिया गया है इंट्रोड्यूस। शब्द को अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में रखा जाए तो बाएं से पहले स्वर के बाएं कौन सा अक्षर होगा। अब इसको आपने क्रम में जब हम लगाएंगे तो क्रम में फिर आपने इसको लगाना है और बाएं और दाएं यहीं पर जा कैंडिडेट बोला जाता है। बाएं का मतलब आपका लेफ्ट हैंड और दाएं का मतलब आपका राइट हैंड। तो ये लेफ्ट आपकी बाएं साइड, राइट मतलब दाएं साइड, ये बायां मतलब खब्बा और राइट हैंड मतलब दायां, दायां। तो यहाँ पर है बाएं से पहले स्वर के बाएं कौन सा अक्षर होगा, ये आपने इसको जब हम सही मिलान करेंगे तो इसमें जो है ऑप्शन फिर सी वाला बनेगा, डी। क्या है इसमें अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में रखे गए रखा जाए तो अंग्रेजी वर्णमाला कैसे, जैसे ए बी सी डी होती है तो उसके अनुसार आपने इसको रखना है। तो जैसे सी है, फिर उसके बाद डी, इसमें फिर ई है, आई हो गया, एन है, ओ आर टी यू, ये यू। तो इस प्रकार से आपने इसको रख लेना है। रखने के बाद फिर आपने इसमें देखना है कि बाएं से पहले स्वर के बाएं, पहले स्वर के बाएं। अब आपने फिर ये इसमें इंग्लिश में ये भी पता होना चाहिए स्वर कौन से हैं, ए आई ओ यू, तो उसमें फिर देखना है। तो इसके अनुसार जब हम देखेंगे तो ये जैसे यहाँ पर ई है, ई स्वर है आपका स्वर, तो इसके बाईं साइड कौन सा बनेगा, मतलब ये तो आपके दाईं साइड हो गया, राइट हैंड हो गया, इसकी खब्बी साइड में कौन सा है, खब्बी साइड में ये है, लेफ्ट हैंड में डी, तो यही फिर इसका बनेगा बाईं साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, हरियाणा का सबसे पहला सैनिक स्कूल कहाँ है? हिसार, कुंजपुरा, मधुबन या मानेसर में। तो हरियाणा का पहला सैनिक स्कूल और ये है ऑप्शन बी वाला, कुंजपुरा में। कुंजपुरा कहाँ पर है? ये करनाल में है। और कब स्थापित हुआ था? वर्ष 1961 में। और यह भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय और हरियाणा सरकार द्वारा संयुक्त रूप से चलाया जाता है। और इसके अलावा हरियाणा के अन्य जो स्कूल है ये रेवाड़ी में है, 2009 में बना था। और मार्टिन हिल है एक, ये झज्जर में है, 2018 में बना था। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर एक क्रिकेट खिलाड़ी की 10 पारियों के रनों का औसत है 32। खिलाड़ी अगली पारी में कितने रन बनाए ताकि उसके रनों का औसत 4 अधिक हो जाए? 76, 70, 4 या 2। तो यहाँ पर क्या है, एक क्रिकेट खिलाड़ी की 10 पारियों के रनों का औसत 32 था, खिलाड़ी अगली पारी में कितने बनाए ताकि उसे रन का औसत 4 अधिक हो जाए। तो इसे जब हम यहाँ पर हल करेंगे तो हल करने पर जो हमारा सही आंसर जो बनेगा ये ऑप्शन बनेगा ए वाला, 76। कैसे बनेगा तो आपने यहाँ पर लिख लेना है 10 पारियों के रनों का जो औसत कितना है 32 है। तो 10 पारियों के रनों का योग, 10 पारियों के रनों का जो योग होगा तो कितना हो जाएगा, 10 गुणा बत्तीस, तीन सौ बीस हो जाएगा। और फिर माना ग्यारहवीं जो पारी है, क्योंकि इसमें आगे की पूछा गया है, तो ग्यारहवीं पारी में जो रन होंगे वो होंगे मतलब एक्स माना जाएगा यहाँ पर। तब फिर हम तीन सौ बीस और प्लस में एक्स बटे में जो ग्यारहवीं पारी मतलब ग्यारह, तो बराबर कितना छत्तीस, बत्तीस चार छत्तीस। तो उसके बाद x बराबर छत्तीस गुणा ग्यारहवीं पारी माइनस तीन सौ बीस, तो उसके बाद जो है x बराबर जो है यहाँ पर तीन सौ छियानवे माइनस तीन सौ बीस, तो ये हो जाएगा छिहत्तर। नेक्स्ट है हमारा नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? Hockey, football, kabaddi, table tennis जो महिला वाली है। तो नेहरू ट्रॉफी का संबंध किससे है? और इसका है ऑप्शन बी फुटबॉल से। और वर्तमान में जो ओएनजीसी जो है इसके द्वारा प्रायोजित इसका प्रारंभ वर्ष उन्नीस सौ बयासी है, उन्नीस सौ बयासी। और नेहरू ट्रॉफी के जो प्रथम जो विजेता थे ये थे उरुग्वे, उरुग्वे। और फुटबॉल जो है इसका संबंध है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत सरकार ने जीवन बीमा निगम एलआईसी आपको पता ही होगा, एलआईसी भारत जीवन निगम, भारत जीवन, जीवन बीमा निगम लिमिटेड में कितने प्रतिशत प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई की अनुमति प्रदान की है? उनचास, तीस, बीस या इक्यावन प्रतिशत। तो ये है ऑप्शन सी वाले बीस प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थान तब होती है जब कंप्यूटर को ऑन किया जाता है और ऑपरेटिंग सिस्टम लोड हो रहा होता है। बूटिंग होगी, फ्लैशिंग होगी, ट्रैकिंग होगी या टेपिंग होगी। तो यहाँ पर रहेगा ऑप्शन ए हमारा, बूटिंग तब होती है जब कंप्यूटर को ऑन किया जाता है और ऑपरेटिंग सिस्टम लोड हो रहा था। जैसे आप अपना जो पीसी जाओ उसे ऑन करता है तो सबसे पहले क्या उसमें बूटिंग होती है, वहाँ पर कुछ लिखा भी वो आपको देखने को मिल सकता है, जैसे एफ बारह हो गया या एफ टेन या एफ थ्री हो गया, एफ थ्री, तो इस प्रकार से कुछ की आपको देखने को मिल सकती है। तो इसका मतलब वो क्या है, बूटिंग हो रहा है। यह वह प्रक्रिया होती है जब ऑपरेटिंग सिस्टम हार्ड डिस्क से कंप्यूटर की रैम में लोड होता है। नेक्स्ट है जीवन की इकाई, जीन, डीएनए, जीव या कोशिका। तो इसकी जो इकाई है ये ऑप्शन डी वाली है, कोशिका।
नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी जो सांकेतिक भाषा में before B E F O R E को F E B E R O लिखा लिखा जाए तो उसी भाषा में J U N G L को कैसे लिखा जाएगा। तो इसको अगर हम यहाँ पर देखें तो ये B E F O R E, तो इसमें क्या हो रहा है, पहले तीन तीन अक्षर आप अगर देखें B E F B E F, ये तीन अक्षर यहाँ पर इसके विपरीत हो गए, उल्टे हो गए हैं। O R E O R E, तो इस तरीके से यहाँ पर तीन तीन अक्षर उल्टे हो रहे हैं। तो जैसे ये जंगल है J U N G L E, तो इसको अगर हम देखें तो इसके अनुसार फिर पहले एन होगा, उसके बाद यू होगा और उसके बाद जे होगा। ऐसे यहाँ पर ये इसको भी उल्टा कर लेते हैं, इसके बाद यहाँ पर ई होगा, फिर एल होगा, फिर जी होगा। तो इस प्रकार से फिर ये तीन तीन अक्षर यहाँ पर इसमें उल्टे हो रहे हैं। तो इसके अनुसार अगर हम देखेंगे तो फिर ऑप्शन बी वाला ये बनेगा N U J E L G. उसके बाद हमारा क्वेश्चन है यहाँ पर पहली सरदार प्रकाश सिंह मेमोरियल शतरंज प्रतियोगिता का आयोजन ये हुआ था नरवाना, मुरथल, गोहाना या जगाधरी में। तो पहली सरदार प्रकाश सिंह मेमोरियल शतरंज प्रतियोगिता का आयोजन और ये हुआ था ऑप्शन बी मुरथल में। और इस प्रतियोगिता में हरियाणा के जो रोहतक निवासी हिमांशु शर्मा को स्टेट ग्रैंड मास्टर चुना गया था और पाँच लाख की जो पुरस्कार राशि उन्हें दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहजहां का प्रसिद्ध तख्ते ताउस सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में ले गया था। अफगान आक्रमणकारी अहमद शाह अब्दाली, फारसी आक्रमणकारी नादिर शाह, मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खान या ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। तो यहाँ पर हमारा जो सेंसर रहेगा ऑप्शन बी वाला है, फारसी आक्रमणकारी नादिर शाह सत्रह सौ उनतालीस में। और इस पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक था मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर सीबीएसई की ओर से आयोजित होने वाली जो केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा है सीटेट की वैधता सात वर्ष से बढ़ाकर कितनी वर्ष कर दी है? तो ये तो सीबीएसई वाली है, दस आजीवन तेरह बीस, तो यहाँ पर तो ऑप्शन बी वाला है आजीवन। और अगर यहाँ पर हम अपने ये जो हरियाणा वाली अगर देखें तो, तो एस्टेट पहले आजीवन बताई गई थी, पहले पाँच थी, उसके बाद सात आजीवन बताई गई थी, लेकिन आजीवन वाली फिर नहीं है अब, तो फिलहाल यहाँ पर सात वर्ष वाली ही है। और इसके स्थान पर सी टी वाली तो इसकी या तीन वर्ष की बताई गई है। नेक्स्ट है, विश्व फुटबॉल की सर्वोच्च संस्था फीफा की शीर्ष परिषद ने फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी संयुक्त रूप से किसे प्रदान करने का निर्णय लिया है? स्कॉटलैंड और England, Colombia, Peru, Australia, New Zealand, Bharat और चीन। तो ये विश्व फुटबॉल की सर्वोच्च संस्था फीफा की शीर्ष परिषद ने महिला फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी संयुक्त रूप से किसे प्रदान करने का निर्णय लिया है? तो ये है ऑप्शन सी वाली, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। अगला क्वेश्चन है, संख्या श्रृंखला में लुप्त पद बताना है, मतलब इनसे आगे यहाँ पर क्या आएगा, तो इससे आगे बताना है इसमें कौन सा आएगा। तो इसके देखिए तो कैसे जाए यहाँ पर चल रहा है, तो ये ऐसे है, सतासी जो है इसमें से तीन गए, चौरासी हो गए, चौरासी में से यहाँ पर ये तीन हो गए, इक्यासी, इक्यासी में से फिर आप जब हम यहाँ पर तीन जो है कम करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं फिर कितना आएगा ये, तो यहाँ पर जाइए आपका आठ सिक्स छियासी हो जाएगा। और जब हम इसको देखेंगे तो ये कैसे हो रहा है, नब्बे, यहाँ पर दो कम हो रहे हैं, अट्ठासी, अट्ठासी में से दो कम होके क्या बनेगा ये छियासी जो है यहाँ पर आएगा, और यहाँ पर ये सेवन एट आएगा, ये सेवन एट, तो ये वाला जो यहाँ पर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आईसी का वर्गीकरण, इंटीग्रेटेड सर्किट इसको कहा जाता है। एग्जाम में फुल फॉर्म बहुत बार जो है एग्जाम में पूछी जाती है। तो किस पर आधारित होता है? Manufacturing companies, types of computer, transistor की संख्या, ए और बी दोनों। तो इसमें जो रहेगा ये ऑप्शन सी वाला है, ट्रांजिस्टर की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रकूट साम्राज्य के प्रवर्तक इनमें से कौन थे? दंती दुर्ग, अमोघवर्ष, गोविंद तृतीय या इंद्र तृतीय। तो राष्ट्रकूट साम्राज्य के प्रवर्तक और यह ऑप्शन ए वाले दंती दुर्ग। और इनकी जो राजधानी, राजधानी थी इनकी मान्य खेट, ये इनकी राजधानी थी। और मान्यखेट जो आधुनिक सोलापुर के निकट स्थित है।
और दंतिदुर्ग ने चालुक्य शासक कीर्तिवर्मन को पराजित किया था और इसने अरब जो आक्रमण है, इसने अरब आक्रमण को भी विफल बनाया था, इसलिए चालुक्य शासक विक्रमादित्य ने उसे पृथ्वीवल्लभ और खड़ग अवलोक की उपाधि दी थी। तो ये राष्ट्रकूट साम्राज्य के प्रवर्तक जो यहाँ पर दंतिदुर्ग को माना गया है और मान्यखेट इनकी ये राजधानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार प्रदूषण से निपटने निपटने के लिए इनमें से कौन सी बसें चलाएगी? हाइड्रोजन, सीएनजी, पेट्रोल, इलेक्ट्रिक बसें। तो यहाँ पर हमारा जो सी आंसर है ऑप्शन रहेगा डी वाला, तो इलेक्ट्रिक बसें। नेक्स्ट है यहाँ पर स्पिन ड्रायर्स में गीले कपड़े निम्नलिखित में से किसके द्वारा सुखाए जाते हैं? तो आपने वॉशिंग मशीन देखी होगी, तो उसमें एक कपड़े धोने वाला, एक सुखाने वाला, दो तरह के ड्रम उसमें होते हैं। तो स्पिन ड्रम ड्रायर्स में गीले कपड़े किसके द्वारा सुखाए जाते हैं? अभिकेंद्र बल, अपकेंद्रीय, केंद्रीय या अकेंद्रीय बल। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो यहाँ पर संबंध है ऑप्शन रहेगा बी वाला, अपकेंद्रीय जो बल होता है उसके सिद्धांत पर यह काम करता है। वॉशिंग मशीन में एक टायर्स में एक लंबा और ऊर्ध्वाधर बेलनाकार बर्तन होता है और इसकी दीवार में छिद्र बने होते हैं। गीले कपड़ों के इस बर्तन इस जो ड्रायर जो है इसमें डाला जाता है और घूर्णन गति के कारण कपड़ों में उपस्थित जल के कण अपकेंद्र बल का अनुभव करते हैं, जिसके कारण वे कण बाहर की ओर गति करते हुए बर्तन की दीवार में बने छिद्रों से बाहर निकल जाते हैं। तो इस प्रकार जल के कण कपड़ों से अलग हो जाते हैं और कपड़े सूख जाते हैं। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपकेंद्रीय बल के कारण। नेक्स्ट है, इनमें से एक सौ निन्यानवा नौ point two zero zero point एक सौ पचपन ये क्या होता है? तो एक कोड है यहाँ पर, ये हार्डवेयर एड्रेस है, मॉनिटर एड्रेस है, आईपी एड्रेस है या फिर ये सभी है। तो ये क्या होता है, इसे एक आईपी एड्रेस माना जाता है, ये एक आईपी एड्रेस होता है। नेक्स्ट है, भारत के पहले फील्ड मार्शल कौन थे? H S F J Manekshaw, J N Chaudhuri, K S Mithaiah या ओ पी मल्होत्रा। तो यहाँ पर रहेगा हमारा ऑप्शन ए वाला, H S F J Manekshaw Bharat के पहले फील्ड मार्शल थे और सेम बहादुर के नाम से भी इन्हें जाना जाता है और पद्म विभूषण से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट है, सभी मूल बसों में सबसे दुर्बल है गुरुत्वीय बल, स्थित विद्युत बल, चुंबकीय या नाभिकीय बल। तो सभी मूल बलों में सबसे दुर्बल दुर्बल है यहाँ पर इसमें ऑप्शन ए वाला है, गुरुत्वीय बल।
और गुरुत्वीय बल का जो भार है इसे इसे माना जाता है W बराबर एम जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, यदि जमा का अर्थ गुणा, गुणा का अर्थ जोड़, माइनस का ये भाग हो तो भाग का अभिप्राय घटाव हो, तो ये वाला जो सवाल है आपने यहाँ से क्वेश्चन ही हल करना है इसमें इसको ऐड करके। जैसे ये आपका जमा है, जमा का अभिप्राय हो गया गुणा, ये जमा, जमा का गुणा, और जो गुणा वाला है इसका हो गया जोड़, और जो माइनस है माइनस वाला का हो जाएगा भाग, और जो भाग वाला है इसका हो जाएगा माइनस घटाओ। तो इसमें आपने इसको रख लेना है। जब हम इसमें इसको ऐड करेंगे तो ऐसे हो जाएगा ये पाँच तीन जमा दो माइनस दस जमा में पाँच। बोर्ड मास वाला जो नियम है वो आपने इसमें अपना लेना है, भाग गुणा जमा माइनस। तो उसके अनुसार जब हम इसे करेंगे तो फिर ऐसे जाए हो जाएगा ये पंद्रह प्लस दो और दो बराबर पंद्रह। तो उसके अनुसार जो फिर यहाँ पर ऑप्शन सी जो है ये रहेगा, भाग गुणा जमा माइनस। तो इस प्रकार से जो आप इसको जो इसमें ऐड करके देख सकते हैं। ये जो है यहाँ पर ये भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अशोककालीन टोपरा हरियाणा के यमुनानगर जिले के अभिलेख को किसने दिल्ली के फिरोज शाह कोटला में स्थापित किया था? फिरोज शाह तुगलक, सुल्तान नसरुद्दीन, इब्राहिम लोदी या इनमें से कोई सा भी नहीं। तो ये थे ऑप्शन ए वाले, फिरोज शाह तुगलक। तो अशोककालीन जो टोपरा जो है ये हरियाणा के यमुनानगर जिले के अभिलेख को फिरोज शाह तुगलक ने फिरोज शाह कोटला में चौदह सौ तिरपन, कब? चौदह सौ तिरपन ईस्वी में स्थापित किया था। और सम्राट अशोक ने गुजरात की गिरनार पहाड़ियों में स्तंभ को बनवाया था। इसकी लंबाई थी बयालीस फुट और चौड़ाई थी दो से पाँच फुट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि तीन पुरुष या छह स्त्रियां एक कार्य को सोलह दिन में कर सकती हैं तो बारह पुरुष और आठ स्त्रियां मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगी?
तो यहाँ पर हमारा जो सी आंसर है ऑप्शन रहेगा सी तीन तीन में। तो इसमें आपने ऐसे कर लेना है, जैसे तीन पुरुष है इनका एक दिन का कार्य है बराबर छः स्त्रियों का एक दिन का कार्य है और एक पुरुष का एक दिन का कार्य है बराबर दो स्त्रियों का एक दिन का कार्य है। फिर बारह पुरुषों व आठ स्त्रियों का एक दिन का कार्य है बराबर बत्तीस स्त्रियों का एक दिन का कार्य है। तो फिर ऐसे हो जाएगा ये बत्तीस अनुपात छः और समानुपात सोलह अनुपात एक्स। तो बत्तीस बत्तीस एक्स बराबर छः गुणा सोलह और एक्स बराबर हो जाएगा छः गुणा सोलह बटे बत्तीस। तो सोलह दूनी बत्तीस, दो तिया छः, तो इस प्रकार से जो है तीन ये हो जाएगा। नेक्स्ट यदि ए बराबर दो बटे तीन तो ये कुछ क्वेश्चन है यहाँ पर में कौन सा एक भाग है, तो इसके अनुसार जो यहाँ पर बनेगा ये ऑप्शन बी वाला है, चार बटे नौ भाग। नेक्स्ट है हरियाणा में बहने वाली एकमात्र बारहमासी नदी है। तो हरियाणा में बहने वाली एकमात्र बारहमासी नदी है गग्गर, हाँ, ये मारकंडा होगा यहाँ पर गग्गर, ये या, या इसकी जगह पर जो हम कुछ और रख लेते हैं दूसरी, और यमुना या मारकंडा। तो इसमें जो यहाँ पर रहेगा ऑप्शन सी वाला है, तो इसकी जगह पर आप कोई सी और रख सकते हैं या कोई नहीं भी कर सकते हैं, कोई नहीं। तो यहाँ पर जो सी आंसर है ऑप्शन सी वाला है यमुना, ये एक बारहमासी नदी है और सदा नीरा नदी के नाम से भी इसे जाना जाता है। और इस इस नदी का उद्गम उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में बंदरपूंछ चोटी के दक्षिण पश्चिम में स्थित यमुनोत्री हिमनद से हुआ है और यमुनानगर जिला जो है वहाँ से ये प्रवेश करती है। और इसकी सहायक नदियाँ टोंस, चंबल, केन, बेतवा, हिंडन ये वाली है। नेक्स्ट है हमारे यहाँ पर पूर्व दिशा में रिक्स्थान नदी हरियाणा राज्य की भौगोलिक सीमा है। गंगा, कावेरी, यमुना या कबिनी, यहाँ पर दूसरा हो गया शायद यहाँ पर। तो इसमें जो सी आंसर है यहाँ पर ऑप्शन सी रहेगा यमुना। और यह जो नदी ताजेवाले के उत्तर में कलेसर के समीप हरियाणा के यमुना नगर जिले से राज्य की सीमा में प्रवेश करती है और हरियाणा के पूर्वी जिले यमुनानगर, करनाल, सोनीपत, पानीपत से होते हुए दिल्ली पहुंचती है। और सोम्ब, पथराला, बूढ़ी यमुना इसकी ये सहायक नदियां हैं।
नेक्स्ट है, यहाँ पर भी एक अलग है, तो अलग ही आपने इसमें बताना है कौन सा है, D C B N M L, तो इसमें कौन सा अलग है, तो इसको देखें तो B C D J K L M N और M N O P Q R S T, तो ये अलग हो रहा है, M N O P Q R, ये ऐसे हो रहा है पी क्यू एस और आर एस टी, तो यहाँ पर अलग फिर यही हो जाता है क्योंकि ये सारी साइड में चल रहे हैं, यहाँ से दाएं से बाएं B C D L M N R S T, तो ये अलग है पी क्यू। नेक्स्ट आ जाता है निम्नलिखित निम्न में से कहाँ विशेष आर्थिक क्षेत्र की स्थापना की गई है? बावल, अंबाला, महेंद्रगढ़ या मानेसर में, और यहाँ पर रहेगा ऑप्शन डी मानेसर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कठोर आवरण युक्त कैल्डोइक अंडे किस वर्ग के जंतु के द्वारा दिए जाते हैं? उभयचर, सरीसृप, पक्षी या बी और सी दोनों के द्वारा। तो कठोर आवरण युक्त कैल्डोइक अंडे और ये जो दिए जाते हैं ये ऑप्शन रहेगा डी, बी और सी। तो ये सरीसृप और ये पक्षी जो है इन दोनों के द्वारा दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कंपाइलर्स और ट्रांसलेटर्स एक तरह के होते हैं। रोम रैंडम, ये है RAM random access memory, ROM read only memory, hard disk या सॉफ्टवेयर। और यहाँ पर जो माने गए हैं ऑप्शन ए वाला माना गया है, सॉरी ऑप्शन बी वाला, तो क्या है रैम होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रसिद्ध तबला वादक है? जाकिर हुसैन, विक्को विनायक राम, पंडित बीजी जोग या पालघाट मणि अय्यर। और यहाँ पर है ये ऑप्शन ए वाले जाकिर हुसैन, तो क्या है एक तबला वादक हैं और इन्हें पद्मश्री और पद्म विभूषण, पद्मश्री और पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया जा किया जा चुका है। और इसके अलावा अल्लाह रखा, तलीफ खां, गुदई महाराजा, जाकिर हुसैन, सुभाष निर्वाण, अंबिका प्रसाद ये भी प्रसिद्ध तबला वादक हैं। और पंडित विजी जोग ये एक भारतीय वायलिन वादक और पालघाट मणि अय्यर ये मृदंग वादक हैं। नेक्स्ट है एक निश्चित दूरी को एक निश्चित दूरी को चार किलोमीटर घंटा की चाल से दो घंटे पैंतालीस मिनट में तय किया जाता है। इस दूरी को बारह किलोमीटर घंटे की चाल से तय करने में समय लगेगा, तो ये कितना समय लगेगा? तो यहाँ पर जो समय लगेगा ये है पचपन मिनट का। पचपन मिनट का कैसे लगेगा? तो यहाँ पर चाल से तय करने में समय लगेगा, तो हमें जो है यहाँ पर सूत्र लगा लेना है, जैसे कि दूरी, दूरी का क्या होता है, चाल गुणा में समय, तो फिर ये हो जाएगा चार गुणा कितना ग्यारह, ग्यारह बटे चार, तो मतलब जाए ग्यारह किलोमीटर, ग्यारह किलोमीटर। और उसके बाद बारह किलोमीटर घंटे की चाल से ग्यारह किलोमीटर चलने में लगा समय, तो फिर ये समय का हो जाएगा दूरी बटे चाल और ग्यारह बटे बारह, तो पचपन मिनट, पचपन मिनट। नेक्स्ट है हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या एक, दो, तीन या जीरो, तो इनकी संख्या कितनी होती है, ये होती है जीरो। नेक्स्ट हमारा हरियाणा की जलवायु सदा वर्षा, ग्रीष्म, महाद्वीपीय या सर्दी, और ये है ऑप्शन सी वाली महाद्वीपीय। समुद्र से दूर स्थित होने के कारण हरियाणा राज्य की जलवायु उपोष्ण कटिबंधीय शुष्क महाद्वीपीय जलवायु मानी गई है। और राज्य का जो उत्तरी क्षेत्र है इसमें उपोष्ण आर्द्र जलवायु, जबकि राजस्थान की सीमा से लगे दक्षिण क्षेत्र में शुष्क जलवायु पाई जाती है। इसी प्रकार से हरियाणा राज्य को चार प्रकार की जलवायु में बांटा गया है: आर्द्र उपोष्ण जलवायु, अर्ध शुष्क जलवायु, उपोष्ण स्टेपी जलवायु और महाद्वीपीय जलवायु। तो इस प्रकार से इसे बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर ये श्रृंखला दी गई है, इसमें से गलत आपने बताना है कौन सा है, सत्रह, उन्नीस, तेईस, पच्चीस, उनतीस या सैंतीस। तो इसमें गलत कौन सा है, तो इसको अगर हम देखें तो यहाँ पर ये जो पच्चीस जो आया है, ये पच्चीस जो आया है इसको छोड़कर ये सभी अभाज्य संख्याएं हैं, अभाज्य अभाज्य संख्याएं हैं पच्चीस को छोड़कर, सत्रह, उन्नीस, तेईस, उनतीस, सैंतीस, तो ये भाज्य है ऑप्शन डी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है लाइनक्स, ये एक सॉफ्टवेयर है, शेयरवेयर है, कमर्शियल है, प्रोपराइटर है या ओपन सोर्स है। तो लाइनक्स जो यहाँ पर उदाहरण है ये एक शेयरवेयर का उदाहरण है। तो यहाँ पर जो आ, हमारा जो सी आंसर है ये ऑप्शन डी वाला है, ओपन सोर्स। तो लिनक्स जो है ये यूनिक्स जैसे एक प्रचलन तंत्र है और यह ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर अथवा मुक्त मुक्त स्रोत सॉफ्टवेयर का सबसे कामयाब और सबसे लोकप्रिय सॉफ्टवेयर है और J P L V two licence के अंतर्गत सर्वसाधारण के उपयोग के लिए उपलब्ध है और इसका कुछ भाग यूनिक्स से प्रेरित है। तो ये ऑप्शन डी वाला जो है यहाँ पर सी आंसर इसमें रहेगा।
तो दोस्तों ये थे हमारे आज के यहाँ पर आपका जो सीईटी का जो एग्ज़ाम है उसके लिए कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे साथ अंत बनाने के लिए धन्यवाद।